दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों आखे हमारे शेरीर के सबसे ज़रुरी अंगो में से एक होती है और इसकी रोशनी में अगर थोड़ी सी भी कमी आ जाए तो हमारे लिए काफी बड़ी समस्या पैदा कर सकती है आजकल तो कम उम्र में भी ये समस्या देखने को मिल जाती है इस वीडियो में हम आपको एक उपाय बताने वाले हैं जिसे आप करकर आखों की रोशनी को पूनपराप्त कर सकते हैं आखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं काफी आसान उपाय है और आप इसे आसानी से कर सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं आप क्या करें दोस्तों सौफ ले ले और उस सौफ का आप चून बना ले यानि की पाउडर बना ले उस पाउडर को आप क्या करें आदा चम्मच रात को सोते हुए दूद में मिला दे और एक चम्मच उस दूद में चीनी मिला दे या फिर आप मिश्री को उसमें मिला दे और उस दूद को आप पी ले अगर आप ऐसा करते हैं तो लगबग एक महीने में आपको आखों की रोशनी में फर्क दिखना शुरू हो जाएगा इस चून का उपयोग आप दूद के इस्तान पर पानी के साथ भी कर सकते हैं लेकिन दूद के साथ करते हैं तो ज्यादा अच्छा रहता है या फिर आप क्या गरें प्रती दिन भोजन करने के बाद एक चमच सौफ खा लें ऐसा करने से भी आपकी आँखों की रोशनी बढ़ती है और इससे एक बेनिफिट और मिलता है कि यह पाचन क्रिया को सही करता है अगर आप खाने के साथ खाते हैं तो यह आपकी पाचन क्रिय आपको सही कर देता है कब्ज को ठीक करता है गेस नहीं बनने देता है और पेसाप को भी ये साफ करता है तो दुस्तों आप सोंफ का प्रियोग आखों की रोशनी बढ़ाने के लिए कर सकते हैं अगर आपको ये जानकरी वैसंद आई हो तो चैनल जरूर सस्क्राइब करें पनिवाद